जय माता दी दोस्तों, TAPOBHOOMI Classes पर मैं अवधेश भदौरिया आप सभी का स्वागत करता हूं। मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल एग्जाम की तैयारी कर रहे छात्रों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है दोस्तों। यहां पर क्या है कि आप सभी को पता है कि अब जो एग्ज़ाम होंगे वहां पर 100 प्लस 100 नंबर का पैटर्न रहेगा। 100 नंबर का आपका Written Exam रहेगा और 100 नंबर का आपका Physical Exam यानी पीपीटी शारीरिक दक्षता परीक्षण होगा। Written Exam आपका जैसा होता था उसी तरीके से होगा, लेकिन जो आपका शारीरिक परीक्षण है ना, यानी जो पीपीटी है, उसके अंकों का वितरण किस तरीके से किया जाएगा उसके बारे में यहाँ पर सर्कुलर आ गया है और मैं आपको यहाँ पर डिटेल में सारी चीज़ें बता रहा हूँ। जो गैर तकनीकी पद है उनके लिए अलग अलग जो क्या कहते हैं फिजिकल के मार्क्स रहेंगे और जो तकनीकी पद है उनके लिए अलग रहेंगे, महिलाओं के लिए अलग और भूतपूर्व सैनिकों के लिए अलग रहेंगे। तो सबसे पहले हम जो सामान्य में जो पुरुष हैं, पुरुषों के लिए मार्किंग किस तरीके की रहेगी ये समझ लें। देखो 3 इवेंट होंगे आपके, 800 मीटर दौड़ रहेगी, ठीक है, लंबी कूद रहेगी आपकी, और आपका क्या रहेगा, गोला फेंक रहेगा। जो पुरुष हैं उनको आप सभी को पता है कितना गोला फेंकना होता है, सात दशमलव दो छह के जी का गोला होता है। 800 मीटर में अगर आपके एक सौ अंठानवे दशमलव तीन से अधिक सेकंड लगेंगे तो आपको 0 नंबर मिलेंगे। कितने मिलेंगे? 0। अगर एक सौ अंठानवे दशमलव तीन सेकंड यानी कि 3 मिनट से भी थोड़ा ऊपर, 3 मिनट 18 सेकंड से ज़्यादा अगर समय रहा तो आपको 0 अंक मिलेंगे। वहीं पर लंबी कूद में अगर दो दशमलव नौ छः से कम की लंबी कूद आपने करी तो 0 नंबर मिलेंगे। तीन दशमलव आठ तीन मीटर से कम की गोला फेंक हुआ आपका तो आपको 0 नंबर मिलेंगे। अब इसी तरीके से थोड़ा थोड़ा सा यहाँ पर दो तीन तीन नंबर के गैप पर दो दो सॉरी दो दो नंबर के गैप पर आपकी मार्किंग, दो दो सेकंड के गैप पर आपकी मार्किंग चल रही है, है ना। फिर 2 सेकंड का मैं 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर, ठीक है, इस तरीके से नंबरिंग रहेगी। सबसे ज़्यादा जो वेटेज है ना वो आपका दौड़ का है, दौड़ 40 नंबर की है, बाकी ये दोनों 30-30 नंबर के हैं। इस तरीके से 100 का फिजिकल है। अगर आपको पूरे 100 नंबर चाहिए तो आपकी दौड़ कितनी होनी चाहिए वो देख लेते हैं। ये पूरी पीडीएफ है, इसके आप स्क्रीनशॉट ले लेना, लेकिन मैं आपको बता दूं कि 40 नंबर आपको अधिकतम कम मिलेंगे, ठीक है। अगर आप दौड़ जाओगे एक सौ चौबीस दशमलव दो सेकंड से कम में या एक सौ चौबीस दशमलव दो सेकंड में अगर आप दौड़ोगे, यानी कि 2 मिनट 4 सेकंड से कम समय में अगर आपने चार आठ सौ मीटर की दौड़ तय कर दी तो आपको मैक्सिमम 40 नंबर मिल जाएंगे।
है ना। इसी तरीके से अगर आपने गोला फेंक में क्या किया, सॉरी लंबी कूद में अगर आपने पाँच दशमलव पाँच सात मीटर से अधिक की लंबी कूद कर दी तो तीस नंबर मिल जाएंगे। इसी तरीके से गोला फेंक में अगर आठ दशमलव सात छः मीटर से ज़्यादा का गोला फेंक दिया तो आपको तीस नंबर मिल जाएंगे। यानी कि मैं आपको बता दूं, बहुत से बच्चे ये सोचते थे कि हम फिजिकल में तो सौ का फिजिकल मार के आएंगे, तो सौ का फिजिकल हर किसी बच्चे के बस की बात नहीं है। अब बहुत ही सौ नंबर लाने के लिए काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी, है ना। लंबी कूद गोला फेंक के लिए तीन अवसर दिए जाएंगे, वजन इतना रहेगा ये पता ही है। अब हम बढ़ते हैं आगे और महिलाओं के लिए देखते हैं कि महिलाओं के लिए क्या पैमाना रहेगा मापन का। तो यहाँ पर भी 40 मीटर की 40 नंबर की दौड़ है, 30 नंबर की लंबी कूद है और 30 नंबर का गोला फेंक है। देखते हैं शुरुआत जीरो नंबर कहाँ से है। अगर आपने दो सौ इकसठ दशमलव आठ सेकंड से अधिक समय ले लिया तो जीरो नंबर मिलेंगे। अगर आपने दो दशमलव जीरो चार से कम की लंबी कूद की तो जीरो नंबर मिलेंगे। दो दशमलव आठ पाँच से कम का गोला फेंका तो जीरो नंबर मिलेंगे। बाकी सब यहाँ पर ये नंबरिंग दे दी गई है, ठीक है। तो ये दो दो सेकंड के अंतराल में ये नंबरिंग दी गई है आपकी। और यहाँ पर हम आप आ जाते हैं सीधे कि सौ नंबर का अगर फिजिकल किसी लड़की को करना है तो उनको क्या करना पड़ेगा, एक सौ छिहत्तर दशमलव जीरो सेकंड से कम में दौड़ना पड़ेगा, यानी कि तीन सेकंड में चार, तीन मिनट में चार सेकंड कम, चार सेकंड कम में अगर आपने दौड़ निकाली तो आपको पूरे चालीस नंबर मिलेंगे, ठीक है। उसके ऊपर अगर एक सौ अठहत्तर सेकंड में निकाली तो उनतालीस नंबर मिलेंगे, एक सौ चौरासी सेंटीमीटर में सेकंड में निकाली तो छत्तीस नंबर मिलेंगे। ऐसे ही अगर हम लंबी कूद की बात करें तो चार दशमलव तीन छः मीटर से ज़्यादा अगर आपने लंबी कूद कर ली तो तीस नंबर मिलेंगे और सात दशमलव दो मीटर से अधिक की अगर आपने गोला फेंक दिया तो तीस नंबर मिलेंगे। गोला चार के केजी का आपका रहेगा। लंबी कूद गोला फेंक के लिए तीन अवसर दिए जाएंगे। ये पूरी नंबरिंग है, ये नंबरिंग की लिस्ट आप यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, है ना। अब हम बढ़ते हैं आगे। टेक्निकल पदों के लिए यहाँ पर थोड़ा नंबरिंग सिस्टम अलग है। ये देखिए, शिथिल मापदंडों के साथ होमगार्ड, भूतपूर्व सैनिक तथा केवल 800 मीटर में, इनको 800 मीटर में ही थोड़ी शिथिलता दी गई है। कंप्यूटर ऑपरेटर, कंप्यूटर फोटो, प्रश्नगत दस्तावेज, अन्य तकनीक, अंगुली चिन्ह, ट्रेड और ट्रेड वालों के लिए अलग है। ट्रेड वालों के लिए और ये जो भूतपूर्व सैनिकों के लिए सेम है। यहाँ पर दो सौ चौबीस दशमलव पाँच सेकंड से ज़्यादा में अगर आप निकालोगे दौड़ तो जीरो नंबर मिलेंगे, ठीक है। दो सौ चौबीस दशमलव पाँच में निकालोगे तो एक नंबर मिलेगा, दो सौ बाईस दशमलव पाँच में निकालोगे निकालोगे तो दो नंबर मिलेंगे, कुछ इस तरीके से। ऐसे ही लंबी कूद में भी मार्किंग है और यहाँ पर आपकी गोला फेंक की भी मार्किंग दी गई है। यहाँ पर हम देखते हैं अगर हमको 100 नंबर का फिजिकल मारना है तो हमको क्या क्या चाहिए। 100 नंबर के फिजिकल के लिए दो मिनट 16 सेकंड, 16 ही हो जाएंगे, 120, 26 सेकंड, दो मिनट 26 सेकंड में अगर आप दौड़ पूरी कर रहे हो तो अधिकतम 40 नंबर मिल जाएंगे। और यहाँ पर चार दशमलव आठ चार मीटर से अधिक का समय ले रहे हो तो 30 मीटर से अधिक की दूरी अगर आप कूद रहे हो तो 30 नंबर मिल जाएंगे और आठ दशमलव सात तीन मीटर से अधिक अगर आपने गोला फेंक दिया तो 30 नंबर मिल जाएंगे। मतलब ये है साफ कि ये भूतपूर्व सैनिक और टेक्निकल ट्रेड और जो ट्रेड वाले वैकेंसी होंगी उनके लिए मार्किंग है, है ना। यानी कि आपके फिजिकल के दो नंबर आपको मिलेंगे। अगर आप दो फॉर्म भर रहे हो, ट्रेड का भी फॉर्म है आपका प्लस आपका जीडी का भी फॉर्म है, है ना, मतलब सॉरी अगर आपका टेक्निकल का भी फॉर्म है और आपका जीडी का भी फॉर्म है तो आपको क्या है ना दोनों फिजिकल के अलग-अलग नंबर मिलेंगे। आपने मतलब फिजिकल एक ही किया है लेकिन जीडी में उसकी नंबरिंग थोड़ी कम होगी और टेक में उसकी नंबरिंग ज़्यादा हो जाएगी, है ना। महिलाओं के लिए भी यहाँ पर ये देखिए टेक्निकल के लिए दे, दे रखा है, ये सारे मापदंड हैं, आप देख सकते हो। हम सीधे देखते हैं, अगर उनको 100 नंबर का फिजिकल, टेक्निकल या ट्रेड में चाहिए तो उनको क्या चाहिए, 220 सेकंड से कम की तो रनिंग चाहिए और तीन दशमलव छः सात मीटर से अधिक का आ, की लंबी कूद चाहिए और सात दशमलव जीरो पाँच से अधिक की आ, उनको भाला फेंक, वो गोला फेंक चाहिए। तो उम्मीद है कि आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। और MP police constable exam की तैयारी कर रहे हो तो TAPOBHOOMI Classes के एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड कर लीजिए। वहां पर हम जल्द ही mp police constable exam के लिए नया बैच लेकर आने वाले हैं। पिछली परीक्षाओं में भी 1500 से ज़्यादा बच्चों का सिलेक्शन हमारे तपोभूमि परिवार से हुआ और इस बार हम अधिक से अधिक सिलेक्शन की ओर राह बनाना चाहेंगे। धन्यवाद, जय माता दी।